मुश्किलों का कुछ इस कदर सामना करो ताकि जीते तो भी इतिहास बन जाए और हारे तो भी इतिहास बन जाए। Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है न्यूज फ्लैश के अंदर। बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर आप लोगों के लिए लेकर आया हूं मैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का बहुत ही बेहतरीन सेशन। आज है 22 मई, आज के दिन की हम लोग शुरुआत करते हैं बहुत ही जबरदस्त करंट अफेयर के साथ में। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज कवरेज के साथ। म्यांमार के हजारों शरणार्थियों ने भारत में मांगी सुरक्षा। ये बात जो है वो यूनाइटेड नेशंस के एंटोनियो गुटेरस के द्वारा कही गई है कि जो भी हर संभव प्रयास है वो भारत के द्वारा की जाए। देखिए, भारत एक ऐसा देश है जो कि इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के लिए काम करता है, ना कि नेशनल। याद रखिएगा कि भारत ने कभी शरणार्थियों को मना नहीं किया है। हाँ, कभी जो है वो जो संदिग्ध रहते हैं, जैसे मान लीजिए कि हो सकता है कि भारत को उससे नुकसान हो, उस परिस्थिति में भारत उनको लौटा सकता है। लेकिन म्यांमार के जो शरणार्थी हैं इनको सुरक्षा देने के लिए भारत ने एक बेहतर कदम उठाया है। Tokyo Olympics में रेफरी होंगे अशोक। अशोक भानवाला जो हैं वो Tokyo Olympics के कुश्ती के रेफरी बनने जा रहे हैं। ये इनके लिए पहली बार नहीं है, इससे पहले ये रियो के अंदर जो ओलंपिक हुए थे उसमें भी रेफरी बन चुके हैं और ये एयरफोर्स से रिटायर्ड पर्सन हैं। दक्षिणी चीन सागर में चीन और अमेरिका में तकरार। देखिए, पहले तो इंटरनेशनल बॉर्डर्स के लिए ये लड़ाई क्यों होती है ये बात समझ में नहीं आती। मतलब यहाँ पे पानी वाला जो क्षेत्र है इसके लिए हमेशा ची, चीन और अमेरिका जो है वो हमेशा आपस में लड़ते रहते हैं। देखिए, इस बात को हम लोग क्लियर करते हैं। दक्षिणी चीन सागर जो है, साउथ चाइना सी, वहां पर चीन अपना दावा करता है नाइन डैश लाइन पर और उसी लाइन पर दावा करता है वियतनाम। तो दोनों का एक कॉमन एरिया जो है वो वहां पर आता है। जबकि अमेरिका ने रिसेंटली क्या किया है कि अमेरिका का एक डेस्ट्रॉयर था जिसका नाम था कुर्तिस बिल्वर, तो वो जो था उसने एंट्री ली नाइन डैश लाइन के अंदर और इसका विरोध किया किसने, चीन ने इसका विरोध किया। लेकिन अमेरिका जो है वो भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आता है। तो दोनों जो हैं वो एक दूसरे से अभी कोल्ड वॉर कोल्ड वॉर जो है उसके तहत काम कर रहे हैं। चीन ने Brahmaputra नदी पर हाईवे का निर्माण पूरा किया। चीन ये कहता है कि जो अरुणाचल प्रदेश है वो दक्षिणी तिब्बत का क्षेत्र है। मतलब ये चाहता है कि हम हर क्षेत्र को चीन का क्षेत्र घोषित कर दें, तिब्बत का क्षेत्र घोषित करते हुए उसे चीन में मिला लें। तो अब इसने ये Brahmaputra नदी के ऊपर एक हाईवे का निर्माण जो है वो पूरा किया है, लेकिन ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर पूरा नहीं किया है। अरुणाचल प्रदेश से उत्तरी दिशा के अंदर जो बॉर्डर है वहां पर इसने हाईवे का निर्माण पूरा किया है।
G7 स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक में भारत को वर्चुअल शामिल होने का निमंत्रण दिया गया है। ये जो बैठक है ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर आयोजित करवाई जा रही है और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में हो रही है, लेकिन ध्यान रखिए कि चार जो देश हैं उनको स्पेशल इनविटेशन इसमें दिया गया है, जिसमें एक तो भारत है, फिर है ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद में साउथ अफ्रीका और साउथ कोरिया जो है इनको स्पेशल इनविटेशन वहां पर दिया गया है। तो वर्चुअल मीटिंग जो है ये होने जा रही है G7 कंट्रीज की। देखिए एक बात यहां से आप लोग क्लियर कर लेना, G7 कंट्री पहले G8 था, रशिया अलग हुआ तो G7 बना। G7 और G20 में ये डिफरेंस है कि G7 के अंदर डेवलप्ड नेशन शामिल होते हैं, जबकि G20 के अंदर डेवलप्ड प्लस डेवलपिंग नेशन जो हैं वो शामिल होते हैं। लेकिन रिसेंटली जब G7 की मीटिंग हो रही थी 2020 में, तो अमेरिका ने यह कहा था कि भारत को इसमें शामिल किया जाना चाहिए और इसलिए वो जो बैठक थी वो डिले कर दी गई थी। चीन के अंतरिक्ष स्टेशन के लिए सप्लाई मिशन रुका। चीन का शानझाओ जो है ये एक मिशन है जो कि सप्लाई लेकर जाता है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के लिए, लेकिन कुछ तकनीकी खराबी के कारण ये जो है वो थोड़ा डिले हुआ और इसका सप्लाई मिशन जो है वो रुक गया है। रिटायर हुआ भारतीय नौसेना का पहला विध्वंसक मतलब डेस्ट्रॉयर आईएनएस राजपूत। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि रिसेंटली कौन सा डेस्ट्रॉयर जो है वो भारत का पहला डेस्ट्रॉयर था और उसको अभी डीकमीशन किया गया है। तो आप लोग याद रखना आईएनएस राजपूत रूस के द्वारा इसे निर्मित किया गया था और इसके उद्घाटन के अंदर आई के गुजराल ने पार्टिसिपेट किया था और भारत के पहले जो कमांडिंग ऑफिसर थे उन्होंने भी इसके अंदर पार्टिसिपेट किया था। अब व्हाइट फंगस की दस्तक, कोरोना जैसे लक्षण। देखिए लक्षण कोरोना जैसे आते हैं व्हाइट फंगस के अंदर, लेकिन जब आरटीपीसीआर टेस्ट करवाया जाता है तो उसमें कहीं पर भी रिपोर्ट जो है वो पॉजिटिव नहीं आती है। तो लक्षण होने के बावजूद भी रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आती। जिनकी इम्यूनिटी कम रहती है उनको ये व्हाइट फंगस हो जाती है। देखिए ब्लैक फंगस की यदि हम लोग बात करें तो रिसेंटली राजस्थान ने ब्लैक फंगस को एपिडेमिक अनाउंस किया था और केंद्र सरकार ने अब यह निर्देश दिया है पांच राज्यों को कि वो ब्लैक फंगस जो है उसको एपिडेमिक अनाउंस करे अपने स्टेट्स के अंदर। राजीव गांधी हत्याकांड के दोषियों के लिए स्टालिन ने राष्ट्रपति से मांगा क्षमादान। इन्होंने सबसे पहले जो क्षमादान मांगा था वो राज्यपाल से मांगा था, लेकिन राज्यपाल ने ये कहा कि ये जो है वो नेशनल एक मामला है, राष्ट्रीय मामला है, तो इसका जो समाधान है वो राष्ट्रपति ही करेंगे। देखिए क्षमादान की जो शक्ति है वो आर्टिकल 72 के तहत प्रेसिडेंट को दी जाती है। तो राष्ट्रपति ने अभी इसको काफी पेंडिंग किया है, 30 साल इसको बीत चुके हैं, यहां तक कि एक जो दोषी है उसने तो अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई ही पूरी कर ली है और वो भी काफी अच्छे मार्क्स के साथ में उसमें कंप्लीट की है। तो अब एम स्टालिन जो हैं तमिलनाडु के मुख्यमंत्री, उन्होंने राष्ट्रपति से क्षमादान की गुजारिश की है। कोरोना संक्रमित 10 मीटर तक फैल सकता है। देखिए, भारत के जो वैज्ञानिक सलाहकार हैं के विजय राघवन, उन्होंने रिसेंटली ये बताया है कि यदि मान लीजिए कि हवा के अंदर संक्रमण मौजूद है तो वो 10 मीटर तक किसी दूसरे व्यक्ति को फैल सकता है। तो 10 मीटर तक फैल सकता है। मान लीजिए कि कोई व्यक्ति रास्ते से गुजरा है और वहां पर उसने मान लीजिए खांस दिया है, छींक दिया है, तो वो लगभग आ, कम से कम मान के चलिए कि 10 सेकंड तक तो वो जीवित रहेगा, वो वायरस वहां पर रहेगा और 10 मीटर तक वो ट्रेवल भी कर सकता है। एलएसी पर तनाव रहते चीन के साथ सहयोग नहीं, एस जयशंकर विदेश मंत्री जो हैं उन्होंने रिसेंटली ये बयान दिया है कि यदि चीन इस तरीके से ही एलएसी पर यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर ऐसे ही तनाव बनाए रखेगा तो हम कोई भी सहयोग चीन का नहीं कर पाएंगे, कोई बातचीत चीन के साथ नहीं हो पाएगी, ये कहना है एस जयशंकर का। स्टडी Glows आप लोगों के लिए लेके आता है बहुत ही बेहतरीन कंटेंट, नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो आप लोग चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। देखिए, मुझे ये लगता है कि आपको ये सेशन जो है वो पसंद तो आ रहा है, लेकिन आप मुझे ये नहीं बता रहे कि सर इसमें क्या और इंप्रूवमेंट किया जाए। ठीक है, तो आप लोग मुझे बताइएगा। मेरी कई बार इच्छा होती है कि आप लोगों से रूबरू आकर मैं बातचीत करूं, लाइव क्लास लूं और जो मैं क्वेश्चन यहां पर देता हूं तो वो क्वेश्चन जो है मैं आप लोगों से पूछूं कि बताइए अगर आपके करंट अफेयर प्रिपेयर हैं तो आप मुझे आंसर करिए। चलिए शुरू करते हैं हम लोग सेशन को। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं। देखिए, 3 और 4 जून 2021 को G7 के स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक किस विश्वविद्यालय में आयोजित की जाएगी? तो ये जो बैठक है 3 और 4 जून को ये आयोजित की जाएगी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर। देखिए, ये जो मीटिंग है ये वर्चुअली कंडक्ट करवाई जाएगी। पहली बात तो आप लोग ये ध्यान रखिए, G7 पहले जो ग्रुप था ये G8 के नाम से जाना जाता था। इसमें से रूस जो है वो बाहर निकल गया, रूस जो था वो इससे बाहर निकल गया, फिर ये G7 कहलाया। जितने भी विकसित देश हैं, डेवलप्ड जो नेशन है, वो इसकी पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज हैं। तो आप लोग याद रखना ऑक्सफोर्ड इसका करेक्ट करेक्ट आंसर रहेगा। और ये मीटिंग कैसी होगी? वर्चुअल ये मीटिंग होगी। चलिए जानते हैं इनके बारे में कि देखिए 7 देश आप लोग यहां पे देख रहे हैं। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट जो देश है इसके अंदर मैं मानता हूं कि जापान है, क्योंकि ये एशिया का एकमात्र देश है। अभी हम लोग इसको मैप पर भी डिनोट करेंगे। इसके बाद में यहां पर G7 के अंदर इटली देखिए, ये इटली आप लोग देख रहे हैं, चीन का एक प्रोजेक्ट है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। तो बीआरआई को ज्वाइन करने वाला पहला G7 कंट्री यदि पूछा जाए तो आपको बताना है इटली। तो G7 के अंदर सात देश हैं, रशिया जो है वो इससे आउट हो चुका है, बाहर निकल चुका है, जबकि डी जी ट्वेंटी के अंदर 19 प्लस यूरोपियन यूनियन जो है वो देश शामिल हैं। तो India जो है वो पार्टिसिपेटिंग कंट्री है जी ट्वेंटी का, ना कि G7 का। लेकिन इस बार क्या हुआ है कि भारत को, ऑस्ट्रेलिया को, चार देशों को जो है वहां पे इनवाइट किया गया है। थोड़ा सा हम लोग इसको मैप पे डिनोट कर लेते हैं। देखिए ये जो है ये तो है कनाडा, ये है यूएसए, इसके बाद में ये जो है ये है UK, फिर ये है फ्रांस, ये है जर्मनी और ये है इटली। तो चार देश तो हो गए यूरोप के, ये हो गए यूएसए, कनाडा और एक अकेला देश जो है ये यहां पर स्थित है जापान। ठीक है, तो एशिया में एकमात्र देश है जापान। ध्यान रखिए कि यूरोपियन यूनियन जो है इसने भी ज्वाइन कर लिया है G7 कंट्रीज को। इसके बाद में चार जो इनवाइटेड कंट्रीज हैं उसमें एक तो है कौन सा, ये तो है भारत, दूसरे पे कौन सा है, दूसरे पे है फिर साउथ कोरिया, ठीक है, तीसरे पे देखिए फिर है ऑस्ट्रेलिया और चौथे पे है साउथ अफ्रीका। तो चार कंट्री जो हैं इनको इनवाइट किया गया है और ये मीटिंग कहाँ होने जा रही है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर, जो कि UK के अंदर स्थित है। और इस बार जी ये जी सेवन की जी सेवन का जो हेड कर रहे हैं वो UK ही कर रहा है। बोरिस जॉनसन जो हैं वो यहाँ के पीएम हैं, वही इस G7 मीटिंग को क्या कर रहे हैं, होस्ट कर रहे हैं, वही इसको हेड करेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। देखिए G7 कंट्री के अंदर कनाडा के पीएम हैं जस्टिन ट्रूडो, उसके बाद में फ्रांस के हैं इमैनुअल मैक्रॉन, ये प्रेसिडेंट हैं। जर्मनी की एंजेला मर्केल, एंजेला मर्केल जो हैं वो विश्व की सबसे जो पावरफुल लेडी हैं उनकी गिनती में आती हैं। इटली के हैं मारियो द्रागी, तो अभी नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं इटली के। जापान के हैं योशिहिदे सुगा, योशिहिदे सुगा जो हैं वो जापान के हैं। उसके बाद में बोरिस जॉनसन, बोरिस जॉनसन इन्होंने वादा किया था अपनी जनता से कि ये यूरोपियन यूनियन से बाहर निकल जाएंगे, ब्रेग्जिट कर लेंगे, उसमें असफल रहे, इन्होंने इस्तीफा दिया और उसके बाद में वापस से ये इलेक्ट होके आए और 1 जनवरी 2021 को ब्रेग्जिट जो था वो आधिकारिक रूप से कंप्लीट किया गया। फिर देखिए यूनाइटेड स्टेट्स, जो बाइडन जो हैं ये अमेरिका के कौन से बने हैं, फोर्टी सिक्स्थ, जहां तक मुझे याद है कि छियालीसवें राष्ट्रपति जो बने हैं वो जो बाइडन बने हैं, जबकि फोर्टी नाइन्थ जो वाइस प्रेसिडेंट बनी है वो कौन बनी है, कमला हैरिस बनी है। फिर यूरोपियन यूनियन ने इसे ज्वाइन किया और यूरोपियन यूनियन कमीशन की जो प्रेसिडेंट है ये आप लोग यहाँ पे नाम देख सकते हैं, थोड़ा सा अटपटा है। चलिए यूरोपियन यूनियन के जो काउंसिल के प्रेसिडेंट हैं आप लोग देख सकते हैं चार्लीज माइकल जो हैं वो इसके प्रेसिडेंट हैं।
फिर इसके बाद में चार इनवाइटिंग कंट्रीज हैं, जिसमें एक तो है ऑस्ट्रेलिया, स्कॉट मॉरिसन जो हैं वो इसके प्राइम मिनिस्टर हैं, India के हैं नरेंद्र मोदी, फिर है साउथ कोरिया के मून जाए इन, फिर साउथ अफ्रीका के सिरिल रामाफोसा। तो ये चार जो कंट्रीज हैं, देखिए अमेरिका जो है वो इन चारों कंट्रीज को इनवाइट क्यों कर रहा है, इसके पीछे भी आप लोग रीजन सुन लीजिए। देखिए यूएसए जो है वो इन चारों कंट्रीज को इसलिए इनवाइट कर रहा है कि ये चारों कंट्रीज जो हैं, ये चारों कंट्रीज क्वाड के मेंबर्स हैं, ठीक है। जैसे इनमें से साउथ कोरिया को आप हटा दीजिए तो यहाँ पे जापान है, India है, ऑस्ट्रेलिया है और एक कंट्री और बच गया यूएसए। तो ये क्वाड के मेंबर हैं। तो दो कंट्रीज तो हम, हम लोग को इनमें कॉमन दिखाई दे रही है। तो क्वाड को कहीं ना कहीं यूएसए जो है वो सपोर्ट करता है और China जो है वो क्वाड को कहता है कि ये क्या है, ये एशियन नाटो है। एशियन नाटो कहता है कौन, इसको China कहता है। इसलिए यूएसए जो है वो भारत को इसमें मिलाना चाहता है G7 कंट्रीज के अंदर। चलिए अभी जो है वो फोर्टी सेवन्थ G7 summit होने जा रही है 11 से 13 जून 2021 को। कहाँ होगी? यूनाइटेड किंगडम में। और इसका वेन्यू जो है ये UK के अंदर ही है, Cornwall जो है ये जगह का नाम है। उसके बाद में पार्टिसिपेंट्स जो है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, कनाडा है, फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, जापान है, ग्रेट ब्रिटेन है, यूएसए और यूरोपियन यूनियन है। फोर्टी सिक्स्थ जो हुई थी ये G7 summit, ये कहाँ हुई थी? ये तो हुई थी यूएस के अंदर। 48 कहाँ होने जा रही है आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि सर 48 जो G7 summit है ये कहाँ पे होगी, मुझे कंफर्म आप लोग बताइएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। हाल ही में भारतीय नौसेना ने अपने किस जहाज को सेवानिवृत्त मतलब डीकमीशन किया है, रिटायर किया है? तो यहां पे आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा आईएनएस राजपूत। तो आईएनएस राजपूत जो है इसको 1980 के अंदर कमीशन किया गया था और उसके 41 साल बाद जो है अब इसको डीकमीशन किया गया है। विशाखापट्टनम के पोर्ट से इसको डीकमीशन कर दिया गया है। कई ऑपरेशन जो हैं, जैसे आप लोगों ने सुना होगा ऑपरेशन अमन, ऑपरेशन अमन जो है वो चलाया गया था इंडियन पीस कीपिंग फोर्स की मदद करने के लिए, कहां पर? श्रीलंका के अंदर चलाया गया था। अमन के बाद में है फिर पवन, ये जो पवन मिशन है ये कहां चलाया गया था? ये भी श्रीलंका के अंदर चलाया गया था 1987 के अंदर, जब लिट्टे ने जाफना जो आइलैंड है श्रीलंका के अंदर उसको कैप्चर कर लिया था। तो जाफना आइलैंड को रिलीज करने के लिए ही ऑपरेशन पवन जो था वो चलाया गया था। फिर ऑपरेशन कैक्टस का आप लोगों ने नाम सुना होगा, मालदीव के अंदर ये चलाया गया था और किसी विदेशी भूमि पर चलाया गया पहला ऑपरेशन ऑपरेशन कैक्टस ही था। चलिए फिर आईएनएस राजपूत की हम लोग और बात कर लेते हैं। इसको निर्मित किया था किसने? यूएसएसआर ने निर्मित किया 1980 में। मतलब हम लोग उस समय का यूक्रेन जो है वो कह सकते हैं, आज का जो है वो यूक्रेन हम लोग इसको कह सकते हैं, ठीक है।
देखिए इसका जो नाम है, असली नाम वो रखा गया था ना नादेजनी, नादेजनी, थोड़ा सा स्पेलिंग आप लोग देख लेना, अटपटी है क्योंकि रशियन के अंदर ये थी। और इसका नाम क्या था, बेसिकली होप इसका मीन्स था, ठीक है। तो आईएनएस राजपूत के बारे में आप लोग याद रखना, इसको डीकमीशनड कर दिया गया है, ठीक है। वैसे ये क्या था, ये जो था एक डेस्ट्रॉयर था। डेस्ट्रॉयर में क्या होता है कि मिसाइल से लैस होता है, इसमें रडार सिस्टम्स लगे रहते हैं, तो जो बड़े नेवल शिप्स हैं उनको ये कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करता है, फिर सबमरीन जो हैं उनको ये प्रोटेक्ट करता है। तो डेस्ट्रॉयर का काम है कि सबको उड़ा देना, मतलब युद्ध में ये जो है वो वॉरशिप की तरह काम करता है। चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग आगे। ऑपरेशन को आप लोगों ने देखा, मैंने बताया ऑपरेशन अमन, ऑपरेशन पवन, उसके बाद में ऑपरेशन कैक्टस और ऑपरेशन क्राउन नेस्ट जो है वो लक्षद्वीप के अंदर चलाया गया था, ठीक है। तो कई नेवल एक्सरसाइज के अंदर इसने पार्टिसिपेट किया है। फिर ये भारत की पहली नेवल शिप है जिसने इंडियन आर्मी की रेजिमेंट है राजपूताना रेजिमेंट, उसके साथ में भी टाइप किया था और इसी के नाम पर इसका नाम भी रखा गया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। दक्षिणी चीन सागर में स्थित किस द्वीप पर अमेरिका के नौसैनिक जहाज के प्रवेश पर चीन ने नाराजगी जताई? तो आप लोग याद रखना, Paracels जो आइलैंड है वो साउथ चाइना सी के अंदर स्थित है, लेकिन यहां पर एक समस्या है क्या कि ये जो आइलैंड है इस पर दो देश अपना दावा करते हैं, एक तो है चाइना और दूसरा कौन सा है वो है वियतनाम। दोनों इस पर दावा करते हैं, वो क्यों करते हैं वो हम लोग जानेंगे अभी। लेकिन जो अमेरिका का था, अमेरिका का एक डेस्ट्रॉयर, अमेरिका का डेस्ट्रॉयर था कुर्तिस, कुर्तिस विल्बर, विल्बर जो है ये कहां पे इसने एंटर किया, साउथ चाइना सी के अंदर एंटर किया और चाइना ने इसको रोका। तो चलिए देखते हैं हम लोग इसके बारे में। देखिए सखालिन, आप लोग यहाँ पे जो आइलैंड देख रहे हैं, देखिए सखालिन जो आइलैंड है ये स्थित है रूस के नजदीक, और यहाँ पर India की जो ओएनजीसी कंपनी है, India की ओएनजीसी कंपनी और इसकी सहायक कंपनी ओवीएल मतलब ओएनजीसी विदेश लिमिटेड, ये क्या करती है, वहां पर पेट्रोलियम और गैसेस का प्रोडक्शन करती है। फिर यहां पे आप लोग देख रहे हैं सेनकाकू द्वीप, ये जो द्वीप है ये चीन प्लस जापान के बीच में विवादित है, चाइना और जापान के बीच में डिस्प्यूटेड है सेनकाकू द्वीप, और ये स्थित है कहां पर, ईस्ट चाइना सी के अंदर। ईस्ट जो चाइना सी है वहां पर स्थित है क्या, सेनकाकू। डियागो गार्सिया, देखिए ये जो डियागो गार्सिया है ये इंडियन ओशियन के अंदर स्थित है, इंडियन ओशियन के अंदर स्थित है, और इसके साथ में ही ये UK के अधिकार में है, लेकिन इसको लीज पर लिया है किसने, यूएसए ने, और यूएसए ने लीज पर लेकर अपना नेवल बेस जो है वो इस पर बना दिया है। ध्यान रखिएगा, कि डियागो गार्सिया पर एक, डियागो गार्सिया जो आइलैंड है यहां पर एक डुडोंग, डुगोंग जो है, डुगोंग, ठीक है, डुगोंग जो है वो एक मैमल पाया जाता है डियागो गार्सिया के पास में। UPSC के 2016 के पेपर को आप लोग उठा के देखना, वहां पर डुगोंग इसके बारे में पूछा गया है, ठीक है। तो चलिए डियागो गार्सिया की आप लोग लोकेशन याद रखना, इंडियन ओशन में है, UK के पास है, यूएसए को लीज पर दे रखा है और यूएसए ने क्या किया, वहां पर नेवल बेस जो है वो क्रिएट कर दिया है। चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले आप देखिए कि यहाँ पे रेड लाइन जो आपको दिख रही है, देखिए रेड लाइन जो है ये चाइना को डिनोट करती है। रेड लाइन जो है, देखिए ये जो रेड लाइन है वो चाइना को डिनोट करती है। फिर येलो लाइन जो है, ये वाली येलो लाइन ये किसको करती है, ये मलेशिया को करती है, ठीक है। फिर वियतनाम के लिए है ब्लू लाइन, देखिए वियतनाम और चाइना के बीच में डिस्प्यूटेड है, उसको हम लोग सीखने जा रहे हैं। फिर ब्रुनई देखिए, ब्रुनई के लिए है ग्रीन लाइन, ये जो ग्रीन लाइन है ये ब्रुनई के लिए है। फिलीपींस को आप लोग देख सकते हैं। फिर ताइवान जो है इसके लिए भी लाइंस हैं। तो देखिए वियतनाम और चाइना जो है वो इसलिए डिस्प्यूट करते हैं क्योंकि यहाँ पर दोनों की जो डैश लाइंस हैं वो आपस में मैच करती हैं। देखिए चाइना की तो कौन सी है, वो है नाइन डैश लाइन, चाइना की है नाइन डैश लाइन, और वियतनाम जो है उसकी जो समुद्री सीमा है वो इसके अंदर दोनों ओवरलैप करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग पार्सेल जो आइलैंड है इसकी लोकेशन देख सकते हैं। और यहीं पर अमेरिका का जो कुर्तिस विल्बर था इसने क्या किया था, यहाँ पे एंट्री की थी। चलिए यहाँ पे और लोकेशन आप लोग देख ही लीजिए। अभी छोटे मोटे और द्वीप हम लोग इसके बारे में देखते हैं। ये फिलीपींस है और फिलीपींस की कैपिटल है मनीला। मनीला के अंदर एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय स्थित है। मनीला के अंदर ही इंटरनेशनल राइस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र जो है वो मनीला के अंदर स्थित है। और फिलीपींस के नज़दीक ही 11022 इतने मीटर का एक ट्रेंच स्थित है, उस ट्रेंच को कहा जाता है मैरियाना ट्रेंच, ठीक है, याद रखना काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए आइलैंड्स हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए कि ये तो है आपका कौन सा पार्सेल आइलैंड, आप लोग देख सकते हैं। पार्सेल आइलैंड जो है वो आप लोग देख सकते हैं। फिर छोटे मोटे आइलैंड आप लोग और देखिए, तो पार्सेल आइलैंड के बाद एक तो है वुडी आइलैंड, वेस्ट सैंड, ठीक है, फिर है Petal island, Robert island, Money island, कई सारे जो आइलैंड्स हैं वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक देखिए battle of the Paracel Island 1974, तो ये जो युद्ध लड़ा गया था ये चाइना और वियतनाम के बीच में लड़ा गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। न्यू मूर आइलैंड, मैंने यहाँ पे तीन जो हैं वो आइलैंड्स लिख दिए हैं क्योंकि ये दो देशों के बीच में डिस्प्यूटेड थे। न्यू मूर जो आइलैंड है ये India और Bangladesh के बीच में, Bangladesh के बीच में डिस्प्यूटेड था। मैं कह रहा हूं कि डिस्प्यूटेड था मतलब पास्ट में था, लेकिन India ने क्या किया, इसको कैप्चर कर लिया था न्यू मूर द्वीप को, और ये कहां पर स्थित है अब, वेस्ट बंगाल के अंदर। हाँ, लेकिन ये क्या है कि ये डूब चुका है। ये जो वेटलैंड्स हैं, आ, हम लोग बात करें वेस्ट बंगाल के अंदर जो वन पाए जाते हैं, आ, मैं नाम भूल गया कि क्या है उनका, हाँ सुंदरवन का जो डेल्टा है वहां पर न्यू मूर आइलैंड जो है वो स्थित है। और अभी इसको किसने कैप्चर कर लिया है, India ने कैप्चर कर लिया है। फिर देखिए कच्चा तीवू द्वीप, ये जो है वो India और श्रीलंका, India और श्रीलंका के बीच में डिस्प्यूटेड है, और भारत ने क्या किया कि इसे श्रीलंका को दे दिया, लेकिन ये जो आइलैंड है ये भी अब पानी के अंदर डूब चुका है, तो श्रीलंका को इसको दे दिया था। ठीक है, जर्सी आइलैंड यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो है कंट्री फ्रांस और एक कंट्री है कौन सी, ब्रिटेन, तो दोनों के बीच के अंदर ये क्या है, ये डिस्प्यूटेड है। मैंने आपको स्टडी Glows जो क्वेश्चन दिया था वो यही था जर्सी आइलैंड के बारे में। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। चौथा क्वेश्चन है, Tokyo Olympics की कुश्ती मुकाबले के लिए भारत के किस व्यक्ति को रेफरी बनाया गया? तो आप लोग याद रखना Ashok Kumar भानवाला जो है इनको बनाया गया है रेफरी। और इन ये जो हैं ये पहले रियो ओलंपिक के अंदर भी रेफरी रह चुके हैं। इंडियन एयरफोर्स जो हैं उसके अंदर ये सोल्जर थे और स्पोर्ट्स के अंदर ये काफ़ी पार्टिसिपेट करते थे। देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है नेत्रा कुमानन, ये जो हैं वो नौकायन के अंदर Tokyo Olympics में इन्होंने क्वालिफाई किया है। सीमा बिस्ला जो हैं वो चौथी रेसलर हैं जिन्होंने Tokyo Olympics के लिए क्वालिफाई किया है। हर्ष कुमार भानावाला, तो ये जो हैं ये तो नाबार्ड के सीईओ हैं भाई, ये तो क्या हैं नाबार्ड के, ठीक है। तो हर्ष कुमार भानावाला जो हैं वो नाबार्ड के। नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की स्थापना की गई थी। आप लोग मुझे नाबार्ड का हेडक्वार्टर बताना कि नाबार्ड का हेडक्वार्टर कहां स्थित है। चलिए, हाल ही में किस देश ने अपने नागरिकों को पाकिस्तान छोड़ने के लिए कहा? तो आप लोग याद रखना फ्रांस जो था उसने ये ऑर्डर पास किए कि जो भी नागरिक पाकिस्तान में रहते हैं वो जल्द से जल्द जो है वो पाकिस्तान को छोड़ दें। इटली में भारत, इटली ने यहाँ पे इटली ने भारत के किस राज्य में पहला मेगा फूड पार्क जो है वो निर्मित किया है? तो वो कहां पर किया है? गुजरात के अंदर इन्होंने निर्मित किया है। इटली के द्वारा पहला मेगा फूड पार्क जो है वो निर्मित किया किया गया है। देखिए मेगा फूड पार्क्स क्या होते हैं कि जैसे मान लीजिए कि किसान जो है वो फल और सब्जी अपने खेत में उगाता है, तो जो भी सब्जी उगाई है उसके बाद से लेकर उसके बाद से लेकर लास्ट प्रोडक्ट जब तक बनता है तो वो पूरी प्रोसेस जो है वो एक जगह की जाती है और वो है मेगा फूड पार्क। जैसे आलू मान लीजिए कि ये है आलू, पटेटो है और इसकी बननी है चिप्स, तो आलू को धोने से लेकर उसकी कटिंग की जाएगी, फिर उसको वापस साफ किया जाएगा, उसको फिर फ्राई किया जाएगा, फिर पैकिंग की जाएगी। ये जो सारा सामान है, ये जो प्रोसेसिंग है, ये कहां पे? मेगा फूड पार्क के अंदर की जाती है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। उड़ीसा का पश्चिम बंगाल के तट पर आने वाले नए चक्रवात का नाम क्या है? तो नए चक्रवात जो है वो कौन सा आ रहा है? अब यास जो है वो अब आ रहा है। डेट जो बताई जा रही है वो 26 मई की बताई जा रही है कि तब तक जो है वो आ जाएगा कहां पर? पश्चिम बंगाल के तट पर, या हम लोग कहें बे ऑफ बंगाल के अंदर। बे ऑफ बंगाल में ये जो है साइक्लोन अब आने जा रहा है। देखिए इसको जो नाम दिया गया है, ये नाम किसने दिया है? ओमान ने ये नाम दिया है। लेकिन ये नाम कैसे दिया जाता है वो देख लीजिए। इंडियन ओशियन के टच करने वाली लगभग 13 कंट्रीज हैं, तो एक कंट्री से 13 नेम जो हैं वो मांगे जाते हैं। तो ये मान लीजिए कि 13 कंट्रीज हैं और एक कंट्री ने 13 नाम दिए हैं, तो ये टोटल नाम कितने हो गए? 169 जो हैं वो ऑलरेडी लिस्ट के अंदर नाम चल रहे हैं। वन बाय वन जो हैं वो अलग-अलग देशों के नाम यहाँ पे रखे जाते हैं। जैसे अभी तोकते जो तूफान आ, अभी आ रहा है तो इसका जो नाम है वो किसके द्वारा रखा गया है? वो म्यांमार के द्वारा रखा गया है। ठीक है, अब जो है वो बारी किसकी आ गई है? वो आ गई है किसकी? ओमान की इसके अंदर बारी आ गई है। तो यहाँ पे निसर्ग और फैनी चक्रवात भी आप लोग देख सकते हैं। तो ये दोनों जो तूफान आए थे वो कहाँ पे आए थे? बे ऑफ बंगाल के अंदर आए थे, 2019 की ये बात है। ठीक है, तो देखिए तूफान जो है इनके आने का कारण भी हम लोग समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे तो है बे ऑफ बंगाल और इधर है कौन सा? अरेबियन सी। तो अभी ये जो तूफान आ रहा है यास, ये आ रहा है बे ऑफ बंगाल में, और अरब सागर के अंदर अभी कौन सा आया था? तोकते जो तूफान है ये अभी आया हुआ है। और ये जो बढ़ चुका है कहां पर? कर्नाटक की तरफ, फिर महाराष्ट्र, फिर गुजरात, राजस्थान की तरफ ये बढ़ चुका है और अब जो है इसकी तीव्रता काफी कम हो गई है। तो जो भी यहाँ पे देश है, देखिए ओमान जो है इसने ये नाम दिया है कौन सा? यास वाला जो नाम है वो ओमान के द्वारा दिया गया है। देखिए जो साइक्लोन्स आते हैं उनके ऑर्डर को हम लोग समझ सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये तो है इक्वेटोरियल लाइन, तो समुद्र के अंदर ओशन जो करंट्स फ्लो करती हैं वो क्लॉकवाइज फ्लो करती हैं इन द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, जबकि सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर वो एंटी क्लॉकवाइज। यहां पे मैं लिख सकता हूं एंटी क्लॉकवाइज और यहां पर है कैसा? क्लॉकवाइज। ये है ओशन करंट्स मैं बता रहा हूं। लेकिन जब भी साइक्लोन्स आएंगे तो उनको जरूरत है कि वो एंटी क्लॉकवाइज हवाएं जो हैं वो चलना शुरू हो जाए। देखिए दो आदमी हैं, दो पर्सन हैं, वो आपस में यदि पैरेलल चलेंगे, दोनों एक दिशा में चलेंगे तो वो आपस में टकरा नहीं पाएंगे। लेकिन यदि मान लीजिए कि एक की डायरेक्शन जो है वो इसकी अपोजिट हो गई है तो अब दोनों आपस में टकरा जाएंगे। इसीलिए जो महासागरीय धाराएं, ओशन करंट जो चलती हैं वो यहाँ पर क्लॉकवाइज चलती हैं, और जब हवाएं जो हैं वो एंटी क्लॉकवाइज चलेंगी तो साइक्लोन आना शुरू हो जाएंगे। अब क्वेश्चन ये राइज होता है कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर जो साइक्लोन की डायरेक्शन रहती है वो क्लॉकवाइज रहती है और सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर कैसी रहती है, वो रहती है।
आ, कौन सी? देखिए सॉरी, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज चक्रवात की मैं दिशा बता रहा हूं आपको साइक्लोन्स की, जबकि सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर रहेगी क्लॉकवाइज, ठीक है, इसके अपोजिट रहेगी। समझ गए होंगे शायद आप लोग। देखिए इसमें गलती करने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। बढ़ते हैं हम लोग आगे। विश्व का पहला देश कौन सा है जिसमें जानवरों के लिए वैक्सीन निर्मित की है? तो वो जो निर्मित की है रशिया के द्वारा निर्मित की गई है और उसका नाम है कोरोना वैक। कोरोना वैक जो है ये निर्मित की गई है रूस के द्वारा, जानवरों के लिए पहली वैक्सीन ये है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत की जो रैंक है, भारत की रैंक है 142। इसमें जो फर्स्ट पोजीशन पे आया है वो कौन सा है? वो है नॉर्वे। दूसरे पे आया है स्वीडन और थर्ड पे जो आया है वो है फिनलैंड। ठीक है, आप लोग इसको लिख लेना, नोट डाउन इसको जरूर कर लेना। सबसे लास्ट में जो आया है वो आया है एरिट्रिया। एरिट्रिया जो है वो ईस्ट अफ्रीका के अंदर स्थित है एरिट्रिया, वो लास्ट पोजीशन पे आया है और इसको जारी किया जाता है किसके द्वारा? Reporters without border. Reporters without border जो है वो इसको जारी किया जाता है। ये जो एजेंसी है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर जो है ये इसको जारी करती है। ठीक है, देखिए एक लाइव क्लास में पढ़ने का मजा ही कुछ और होता है, तो जल्दी जो है वो भी आपके लिए कंडक्ट करवाई जाएगी, लेकिन आप लोग ये कोशिश करें कि लाइव इस सेशन को लेने की कोशिश करें ताकि और जो आपको समझ में आ रहा है उसको आप लोग नीचे कमेंट करते रहें। हमारी जो टेक्निकल टीम है वो उन क्वेश्चंस को मेरे पास में भेज देती है और फिर मैं आप लोगों को आंसर जो है उसमें करने में कैपेबल रहूंगा, लेकिन इसको लाइव आप लोग देखा करो। ब्लैक फंगस के बाद अब सफेद फंगस चर्चा में है। इसका पहला मामला कहां देखा गया है? तो इसका पहला मामला जो है वो एम्स पुणे के अंदर देखा गया है और पहला मामला लगभग 20 मई के आसपास में ही आया था। देखिए व्हाइट फंगस की सबसे खास बात क्या है कि ये इन्फेक्शन फैलाता है, लेकिन मान लीजिए कि जो कोविड के लक्षण आपको दिखाई दे रहे हैं, कोविड के सिम्टम्स आपको दिखाई दे रहे हैं, तो आप क्या कराएंगे? आप करवाएंगे आरटीपीसीआर टेस्ट करवाएंगे और आरटीपीसीआर जैसे ही टेस्ट करवाएंगे तो वो नेगेटिव आ जाएगा। लेकिन आप तो तब मानेंगे ना कि जब पॉजिटिव आएगा तभी तो आप मानेंगे कि मुझे कोविड हुआ है। लेकिन आरटीपीसीआर टेस्ट जो है इसकी रिपोर्ट नेगेटिव आ चुकी है, लेकिन आपके जो है वो व्हाइट फंगस जो है वो बीमारी हो सकती है, तो नेगेटिव आने पर भी व्हाइट फंगस होने का खतरा रहता है। लेकिन ये किसको अटैक करता है? जिसकी इम्यूनिटी जो है वो कमजोर है, इम्यूनिटी जिसकी कमजोर है ये उसको अटैक करता है। साथ में कि जो लगातार, लगातार जो है वो स्टेरॉइड्स ले रहे हैं, लगातार जो है वो स्टेरॉइड्स ले रहे हैं, उनको अटैक करता है। मान लीजिए डायबिटीज है, उनको ये अटैक करता है व्हाइट फंगस।
ठीक है, तो याद रखना इसके बारे में। और ये शरीर के किसी भी अंग को क्या कर सकता है, प्रभावित कर सकता है, किसी भी ऑर्गन को ये प्रभावित कर सकता है। ठीक है, ब्लैक फंगस का आप लोगों ने नाम सुना होगा, म्यूकोरमाइसिस। ब्लैक फंगस जो है इसका आप लोगों ने नाम सुना होगा, म्यूकोरमाइसिस कहते हैं। और इसमें क्या होता है कि इन्फेक्शन आपको होता है, आंखों में तेज दर्द होता है, आंखें लाल हो जाती हैं, और जब आपकी ब्रेन तक वो संक्रमण फैलता है तब आपकी हो सकता है कि आंख जो है उसको भी निकालना पड़ जाए। तो रिसेंटली राजस्थान जो था उसने क्या किया था कि ब्लैक फंगस को एक एपिडेमिक अनाउंस किया था, और केंद्र सरकार ने रिसेंटली ये कहा है, ये डायरेक्शन दिए हैं कि पांच जो राज्य हैं वो भी ब्लैक फंगस को एपिडेमिक अनाउंस करे। दक्षिण एशिया में वैक्सीन लगाने में प्रथम स्थान, फर्स्ट जो कंट्री है वो कौन सा है फर्स्ट पोजीशन पे, तो आप लोग याद रखना, आप लोग जो है इसको अज्यूम भी नहीं कर पाओगे। भूटान जो है इसने सबसे ज़्यादा स्पीड से वैक्सीन लगाई है, जबकि भूटान को जो वैक्सीन भेजी गई है वो India के द्वारा ही भेजी गई है, लेकिन इसने बहुत रफ्तार से इन वैक्सीन को क्या कर दिया, लगा दिया है। चलिए, वरुण युद्ध अभ्यास में पहली बार किस देश ने पार्टिसिपेट किया, तो इसमें पार्टिसिपेट करता है India, फ्रांस, और पहली बार पार्टिसिपेट किया है यूएई ने। देखिए मेरा जो पढ़ाने का तरीका है ये आपको पसंद तो आ रहा होगा, मुझे आप लोग बताना कि जो मैं ये वन लाइनर क्वेश्चन लेता हूं ये आपके समझ में तो आते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। हाल ही में कौन सी स्मार्टफोन एप्लीकेशन विकसित की गई है जो ऑक्सीजन सैचुरेशन और पल्स रेट बता देगी? बहुत बढ़िया ये जो है ये किया गया है इजाद। देखिए क्या एप्लीकेशन है, केयर प्लिक्स वाइटल जो है ये इजाद किया गया है किसके द्वारा? कोलकाता के अंदर। कोलकाता के अंदर एक स्टार्टअप है, एक स्टार्टअप जो है उसके द्वारा शुरू किया गया है ये, और इसका नाम है केयर नाउ। तो केयर नाउ से नाम से एक स्टार्टअप है, उसने रिसेंटली ये जो एप्लीकेशन है इसको रिलीज किया है। अब आप लोग बोलोगे कि सर ये जो है एप्लीकेशन ये कैसे मेजर करेगी, तो मान लीजिए कि ये हमारे पास में फ़ोन है, फ़ोन के अंदर होता है कैमरा और फ़ोन के अंदर होता है फ्लैश। तो क्या होगा कि हमारी जो उंगली है वो इस फ्लैश के पीछे लगाई जाएगी और कैमरा क्या करेगा कि उसको स्कैन कर लेगा। कैमरा जैसे ही स्कैन करेगा तो हमारे जो ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है उससे जो वेव्स निकलती हैं उसको ये डिटेक्ट करेगा। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि ये जो फ्लैश है ये क्या करेगा कि जो लाइट इंटेंसिटी है उसके थ्रू ये हमारे ऑक्सीजन की फ्लो रेट जो है उसको मेजर कर लेगा। बहुत ही बढ़िया इन्वेंशन है, ठीक है। लेकिन आपको अंगुली जो है वो 40 सेकंड तक यहाँ पे रखनी पड़ेगी ताकि ये मेजर कर सके। और ये जिस टेक्निक पर काम करता है वो है पीपीजी, बहुत इंपॉर्टेंट है, पीपीजी टेक्निक पर यह काम करता है जिसका नाम है फोटो प्लेन प्लेंथोग्राफी, ऐसे कुछ नाम है इसका। तो ये काफ़ी टिपिकल टेक्निक है, लेकिन आप लोग याद रखना केयर प्लेक्स वाइटल जो ऐप है ये इसमें अभी निर्मित की गई है। चलिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि पल्स ऑक्सीमीटर जो है इसका यूज बंद और जो एप्लीकेशन है इसका यूज चालू कर दीजिए। तो पल्स ऑक्सीमीटर काम कैसे करता है कि हमारे जो ब्लड है, ब्लड जो फ्लो करता है उससे दो तरह की वेव निकलती है। तो एक वेव से ऑक्सीजन सेचुरेशन लेवल को मेजर किया जाता है और दूसरे से पल्स रेट जो है उसको मेजर किया जाता है। तो हमारे ब्लड सर्कुलेशन से जो वेव्स निकलती है उसको ये क्या कर लेती है, पल्स ऑक्सीमीटर उसको मेजर कर लेता है। समुद्री पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो ये एग्रीमेंट जो साइन किया गया है मरीन प्रोटेक्शन के लिए, मरीन एनवायरनमेंट के लिए, तो ये किया गया है किसके साथ में? जर्मनी के साथ में किया गया है। तो जर्मनी क्या करेगा कि जो भी टेक्नोलॉजी है मरीन एनवायरनमेंट के लिए उसको भारत के अंदर अप्लाई करेगा। हाल ही में राजस्थान के किस पूर्व मुख्यमंत्री का निधन हुआ है? तो आप लोग याद रखना जगन्नाथ पहाड़िया जो हैं इनका निधन हुआ है और ये 1981 के अंदर भारत के सीएम रह चुके हैं और ये बिहार के राज्यपाल भी रह चुके हैं। इस फैक्ट को आप लोग याद रखना। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। स्वाधीनता पुरस्कार किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? यानी कि इंडिपेंडेंस अवार्ड जो है ये Bangladesh का सर्वोच्च सम्मान है और ये जो दिया गया है वो नौ व्यक्तियों को दिया गया है, नौ जो पीपल्स हैं इनको दिया गया है। साथ में ही एक इंस्टीट्यूशन जो है, मतलब एक संस्था जो है उसको दिया गया है और वो संस्था क्या है? कृषि अनुसंधान परिषद, एग्रीकल्चर जो काउंसिल है Bangladesh की, उसको ये जो अवार्ड है वो दिया गया है। इसमें पांच लाख का पुरस्कार दिया जाता है, साथ में ही साथ में ही एक शील्ड दी जाती है। और ये कब से शुरू हुआ? ये यदि स्टार्ट हुआ है कहाँ से? ये स्टार्ट हुआ है 1977 से। देखिए Bangladesh जो है वो क्या मनाता है? 15 अगस्त को शोक दिवस के रूप में मनाता है। याद रखना 15 अगस्त को भारत जो है वो अपना इंडिपेंडेंस डे मनाता है, जबकि 15 अगस्त को Bangladesh क्या मनाता है? शोक दिवस के रूप में मनाता है। क्योंकि 15 अगस्त 1975 को Bangladesh के मुक्तिदाता या जन्मदाता हम लोग कह सकते हैं, फादर कह सकते हैं, शेख मुजीबुर रहमान, उनकी हत्या कर दी गई थी 15 अगस्त 1975 को। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। Bangladesh के बारे में और भी फैक्ट हैं, जैसे रिसेंटली 26 मार्च को शेख मुजीबुर रहमान की सौवीं जयंती थी, Bangladesh का 50वां स्वतंत्रता दिवस था और वहां पर मिताली एक्सप्रेस जो ट्रेन है इसकी शुरुआत की गई। भारत और Bangladesh के बीच में पहले से ही जो है वो दो ट्रेन संचालित हैं। आप लोग को पता होगा कि संप्रीति जो युद्ध अभ्यास है, संप्रीति जो मिलिट्री एक्सरसाइज है वो भारत और Bangladesh के बीच में की जाती है। और Bangladesh के जो मुक्तिदाता थे शेख मुजीबुर रहमान, इनके लिए एक लाइब्रेरी जो है वो डीयू के अंदर, दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर भी स्थापित की गई थी। चलिए।
दो से अठारह वर्ष के बच्चों को टीकाकरण के लिए कौन सा टीका दिया जाएगा? ये देखिए कल का क्वेश्चन जो है वो हमने एक बार वापस से लिया है, वो है कोवैक्सीन, ठीक है। कोवैक्सीन जो है इसका टीका लगाया जाएगा। और यूएसए, कनाडा के बाद में भारत तीसरा देश है जो कि बच्चों को क्या लगाएगा, टीका लगाएगा। ब्राजील की पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन, वैक्सीन कौन सी है? तो वो आप लोग याद रखना ब्यूटान वैक। ब्यूटान वैक जो है ये ब्राजील की पहली कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन है। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन को किसके द्वारा औथ जो है शपथ वो दिलाई गई है? तो आप लोग याद रखना आरिफ मोहम्मद खान के द्वारा ये शपथ दिलाई गई है। और राज्यपाल हैं, देखिए इसमें राज्यपाल भी आपको पता होना चाहिए, तभी जो है आप लोग इस क्वेश्चन को करेक्ट कर पाएंगे। वो ये सीधा सीधा क्वेश्चन भी पूछ सकता था कि केरल के मुख्यमंत्री कौन बने हैं, तो वो तो क्वेश्चन ईजी हो जाता, लेकिन यहाँ पर राज्यपाल दे दी गए हैं। देखिए जगदीप धनखड़ जो हैं ये तो कहाँ के हैं, ये है वेस्ट बंगाल के। जगदीश मुखी जो हैं ये कहाँ के हैं, ये है आसाम के। बनवारी लाल पुरोहित ये कहाँ के हैं, तमिलनाडु के हैं, ठीक है। तो रिसेंटली यहाँ पे अभी इलेक्शंस हुए थे, तो नए राज्यपाल भी आपको याद करने हैं। चलिए एक कंसेप्ट हम लोग समझ लेते हैं, आर्टिकल 163 और 164 क्या कहते हैं। देखिए मैं यहाँ पे लिख देता हूं, यहां पर तो लिख देता हूं राज्यपाल मतलब गवर्नर, और यहां पे लिख देता हूं मैं सीएम मुख्यमंत्री। तो राज्यपाल जो हैं, राज्यपाल वो मुख्यमंत्री को नियुक्त करते हैं आर्टिकल नंबर 164 के द्वारा। लेकिन देखिए सीएम ने राज्यपाल से बातचीत की और ये कहा कि मैं आपको एक गिफ्ट देना चाहता हूं, और वो गिफ्ट क्या होगा, मिनिस्ट्री ऑफ काउंसिल होगा। मिनिस्टर ऑफ काउंसिल मतलब कि आपको सलाह देने के लिए मैं मिनिस्टर ऑफ काउंसिल जो है वो आर्टिकल नंबर 163 के तहत राज्यपाल को देता हूं। लेकिन राज्यपाल ये कहता है कि मैं किसी गिफ्ट को जो है वो ऐसे रखता नहीं, मैं वापस लौटा देता हूं। इसलिए राज्यपाल ने क्या किया कि सीएम को अपॉइंट कर दिया आर्टिकल नंबर 164 के तहत। तो सीएम जो बनते हैं वो कौन से लीडर बनते हैं। देखिए लीडर जो बनना है, लीडर बनने के लिए जरूरी नहीं है कि मेजोरिटी आपके पास में हो। देखिए जिस व्यक्ति के पास में मेजोरिटी नहीं है वो भी क्या बन सकता है, वो सीएम बन सकता है। लेकिन जिस व्यक्ति के पास में मेजोरिटी है तो वो तो मेजोरिटी को आ, क्या करेगा, मेजोरिटी को साबित करेगा और वो मुख्यमंत्री बन जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए मेजोरिटी नहीं है लेकिन उसके पास में मेंबरशिप नहीं है असेंबली की, तो वो भी सीएम बन सकता है। लेकिन वो मैक्सिमम सिक्स मंथ्स तक ही वो सीएम बन सकता है, छह महीने तक वो सीएम बन सकता है, क्योंकि छह महीने के अंदर उसको शपथ लेनी होती है और यदि उसने शपथ नहीं ली तो फिर उसको वहां से हटना पड़ता है। इसलिए मान लीजिए कि किसी के कोई जो है वो ना तो विधानसभा का और ना ही विधान परिषद का सदस्य बनता है, तो फिर वो छह महीने तक मुख्यमंत्री बनकर रह सकता है, और यदि उस समय उसने शपथ नहीं ली है तो फिर उसको हटा दिया जाता है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे।
हाल ही में अंटार्कटिका से कौन सा ग्लेशियर टूटकर अलग हुआ है? तो ए सेवेंटी सिक्स जो है ये ग्लेशियर टूट के अलग हुआ है और इसका जो मेन रीजन है वो कौन सा है? ग्लोबल वार्मिंग है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं ए सेवेंटी सिक्स आइसबर्ग है और ये विश्व का सबसे बड़ा है। याद रखना, वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो ग्लेशियर है वो कौन सा है? ए सेवेंटी सिक्स है, अंटार्कटिका के अंदर ये स्थित है। तो ये टूटकर यहाँ से अलग हुआ है। देखिए कितना बड़ा पोर्शन जो है वो यहाँ से टूटकर अलग हुआ है। इसका एरिया आप लोग देख सकते हैं 4320 किलोमीटर स्क्वायर जो है ये इसका एरिया है। लेकिन ये टूटकर अलग क्यों हुआ है? देखिए हमारे फ्रिज के अंदर यदि कोई बर्फ जमी रहती है तो थोड़ी देर के लिए लाइट चली जाती है तो वो बर्फ भी पिघलने लगती है। ठीक वैसे ही हुआ है कि सन से जो रेज आती हैं वो कौन सी आती हैं? वो आती हैं शॉर्ट वेव्स। लेकिन जब वो पृथ्वी के तट से टकराती हैं तो हम लोगों ने सी ओ टू काफी रिलीज किया है, तो उसकी एक लेयर जो है वो यहाँ पर बनना शुरू हो जाती है। तो वो लेयर यहाँ से बनना शुरू हो जाती है, चाहे वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन की हो, सी ओ टू की हो। तो जो किरणें जो, अ, जो किरणें पृथ्वी से टकराकर वापस लौटने की कोशिश करेंगी तो वो यहाँ पे लौट नहीं पाएंगी एनवायरनमेंट के अंदर, और वो पृथ्वी के इसी अर्थ के इसी एनवायरनमेंट के अंदर कैद होकर रह जाएंगी। तो वो क्या करेंगी, वो टेम्परेचर को धीरे-धीरे इंक्रीज करने लग जाएंगी। देखिए ये जो हीट बजट हम लोग इसको कहते हैं कि जितनी सूर्य से जो एनर्जी आई है, हीट आई है, यदि वो वापस लौट जाए तो हम लोग इसको कहेंगे कि हीट बजट जो है वो बैलेंस है। लेकिन मैक्सिमम हीट जो है वो इसी एनवायरनमेंट में रहेगी तो उसको कहा जाएगा कि हीट बजट जो है वो गड़बड़ा चुका है। चलिए, तो इसी कारण जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये ग्लेशियर जो है वो पिघलना शुरू हो जाते हैं। ग्लेशियर पिघलने से समुद्र का जो जल स्तर है वो बढ़ने लग जाता है। जैसे ही जल स्तर बढ़ेगा तो मुंबई है, गोवा है, और जैसे आपको पता होगा कि इंडोनेशिया ने अपनी राजधानी जकार्ता से कालीमंतान शिफ्ट करने की बात कही थी। वो इसलिए कही थी कि वो जो है वो धीरे-धीरे अब डूबती जा रही है। तो ये जो परिणाम है ये ग्रीन हाउस गैसेस का ही है। दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री पुल किस देश के द्वारा निर्मित किया गया है? तो आप लोग याद रखना वो है पुर्तगाल के द्वारा, और इसकी जो लंबाई है वो है 519 मीटर, और ये किस नदी के ऊपर है? पेवा नदी के ऊपर ये निर्मित किया गया है। हाल ही में सोली सोराबजी का निधन हुआ है, वह किस पद पर थे? तो आप लोग याद रखना वो थे सॉलिसिटर जनरल। सॉलिसिटर जनरल के, सॉरी सॉलिसिटर जनरल नहीं, वो थे अटॉर्नी जनरल। याद रखना वो थे अटॉर्नी जनरल के पद पे थे, और वर्तमान में अटॉर्नी जनरल हैं के के वेणुगोपाल, और सॉलिसिटर जनरल कौन है? तुषार मेहता, ये सॉलिसिटर जनरल हैं। चलिए, ये हमने अपॉइंटमेंट्स कल भी देखे थे, परसों भी देखे थे, आप लोगों के लिए मैंने वापस से लेके आया हूं ताकि आप लोग इसको रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। तो अटॉर्नी जनरल जो है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं के के वेणुगोपाल है। और आज हमने जो बात की थी वो किसके बारे में बात की थी? एक और नाबार्ड के हमने अध्यक्ष देखे हैं हर्ष कुमार भानवाला, तो वो भी आप लोग ध्यान रखना।
कल के क्वेश्चन जो है उनको हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। यूनेस्को ने भारत के कितने स्थानों को विश्व विरासत सूची में शामिल किया है? तो वो है छह। हाल ही में किस राज्य ने विधान परिषद के गठन को मंजूरी दी है? तो वो है वेस्ट बंगाल। हाल ही में सिप्ला कंपनी के द्वारा कौन सा कोविड 19 परीक्षण किट लॉन्च किया गया है? तो आप लोग याद रखना वीरा जैन। फिर है 2030 तक महिलाओं में होने वाली 35% मौतों का कारण हृदय रोग होगा, ये किसने बताया? लैंसेट ने बताया। हाल ही में यूएसए स्पेस फोर्स के द्वारा कौन सा सैटेलाइट लॉन्च किया गया? आप लोग याद रखना सेबरिस जियो 5। विंटर ओलंपिक 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? चाइना के अंदर किया जाएगा। फिर उसके बाद में which state recently declared black fungus to be epidemic, तो वो है राजस्थान। फिर है हाल ही में कोविड से संबंधित दान जो है वो जीएसटी प्रतिपूर्ति करने वाला सबसे पहला राज्य कौन सा है? हरियाणा है। बैंक ऑफ इंडिया के जो डायरेक्टर बने हैं उसके अंदर शामिल हुए कौन? वंदिता कौल जो है वो इसके अंदर शामिल हुई हैं। फिर इसके बाद हाल ही में किसी पाकिस्तान के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में तो मोइद यूसुफ जो हैं इनको नियुक्त किया गया है। ये कल का हमारा स्टडी ग्लॉस क्वेश्चन था। यहाँ पे डेट जो है उसको आप लोग करेक्ट कर लेना, 21 जो है ये आप लोग इसकी डेट रखना, ठीक है। तो ये कल का हमारा क्वेश्चन था। जर्सी द्वीप आज भी हमने किया है, ये किसके बीच में? फ्रांस और ब्रिटेन के बीच में डिस्प्यूटेड है। आज का स्टडी ग्लॉस क्वेश्चन है कि विश्व का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पावर जो शिप है वो कौन सा है, ये आपको मुझे बताना है, और किस देश के द्वारा निर्मित किया गया है ये भी मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर आंसर करना। आज का सेशन कैसा लगा है ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, और सेशन को आप लोग शेयर करना मत भूलिएगा। तो स्टडी ग्लॉस आप लोग के लिए लेके आता है बहुत ही बेहतरीन कंटेंट, नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो आप लोग इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन सेशन के साथ। पसंद आ रहा है सेशन तो शेयर करना मत भूलिएगा। तो आज ही आप लोग इस स्टडी ग्लॉस के ये जो इमेज दिख रही है, आज इसको अपने व्हाट्सएप पे स्टेटस लगा दीजिए और फैला दीजिए कि बहुत ही बेहतरीन क्लास जो है वो यहाँ पे चल रही है। चलिए कल मिलते हैं हम लोग, आ, कल मिलते हैं 8 बजे की क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।